पास 103 अपने मदरसे हैं और उन 103 मदरसों में से हमने लगभग सात मदरसों में तय किया है कि हम उनको मॉडर्न मदरसे के रूप में स्थापित करेंगे, जिनके अंदर प्रॉपर ड्रेस कोड लागू करेंगे और उसके बाद वो मॉडर्न मदरसे होंगे, वो मॉडर्न मदरसे होंगे और उन मॉडर्न मदरसे की तालीम भी मॉडर्न होगी। हमने कहा है कि फजर की नमाज के बाद से आठ बजे तक सामान्य मदरसे की तरह चलेंगे, आठ बजे से दो बजे तक वो सामान्य स्कूल की तरह चलेंगे, जिसके अंदर एनसीईआरटी की बुक्स को लागू किया जाएगा, जहां उत्तराखंड बोर्ड में उन्हें रजिस्टर्ड कराया जाएगा और बहुत ईमानदारी के साथ सामान्य बच्चे भी, अलग-अलग संप्रदाय के, अलग-अलग समाजों के बच्चे भी उस मदरसे के स्कूल में एडमिशन ले सकेंगे। आ, वो इंग्लिश मीडियम स्कूल की तर्ज पे हम उसे चलाएंगे और हमारा बच्चा डॉक्टर, इंजीनियर, फिलोसोफर बने और एपीजे अब्दुल कलाम साहब के रास्ते पर चल के आगे बढ़े, उस दिशा में हम अपने मॉडर्न मदरसों को बनाना चाहते हैं। और जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो सपना देखा था कि मैं एक मदरसे के बच्चे के एक हाथ में कुरान और दूसरे हाथ में लैपटॉप देखना चाहता हूँ, वो इस मॉडर्न मदरसे के माध्यम से बहुत जल्द आपको दिखाई देगा। और मैं ये कह सकता हूँ कि मदरसा एक अरबिक वर्ड है, मदरसे का हिंदी अनुवाद विद्यालय होता है, जो विद्या का मंदिर होता है, जिसको इंग्लिश में स्कूल कहते हैं। तो स्कूल में एक सिमेट्री चाहने चाहिए होती है, उस सिमेट्री को लागू करने के लिए प्रॉपर स्कूल की तरह हमारे मदरसे चलेंगे। और भविष्य में हम तो कह, पहले से ही कहते हैं कि देहरादून हो, उत्तराखंड हो, ये एक एजुकेशन हब है। हम इस एजुकेशन हब में हम कैसा खूबसूरत सिस्टम लागू करें जिससे जो खाई है उसे पाटी जा सके और देश का युवा देश के आ, आ, कामयाबी के लिए अपना योगदान दे सके और जो विश्वगुरु बनने का सपना हमारे बड़ों ने देखा है हम उसे साकार कर सकें।
मदरसों में इंग्लिश तो पढ़ाई जाएगी, लेकिन क्या संस्कृत की तरफ भी आप लोगों का ध्यान आकर्षित होगा?
ये जो ये जो मॉडर्न
देखिए, हमने कहा सामान्य स्कूल की तरह एनसीईआरटी बुक्स का जो सिलेबस होगा उसी सिलेबस को पूरी तरह से इम्प्लीमेंट किया जाएगा। और मैं ये कहता हूं कि हर समाज का व्यक्ति आएगा ना मेरे मदरसे में, और उस मदरसे में दो बजे तक वो स्कूल रहेगा, दो बजे के बाद फिर मदरसा में कन्वर्ट हो जाएगा। जो हॉस्टल में रहने वाले बच्चे होंगे वो अरबिक तालीम हासिल कर सकेंगे और बाकी दोपहर तक सामान्य स्कूल की तरह वो मदरसा चलेगा। मैं इतनी बड़ी बात कह रहा हूँ, अगर हमारा विजन पूरी ईमानदारी से इम्प्लीमेंट हुआ तो शादाब शम्स का बेटा उस मदरसे के स्टूडेंट के रूप में उस पहले मदरसे में शादाब शम्स अपने बच्चे को एडमिशन कराएंगे और उस मदरसे को ऐसा मॉडल मदरसा बनाएंगे कि देश उस मदरसे को देख के समाज आगे आएगा और कहेगा ये इंप्लीमेंट हो और पूरा समाज इसे एक्सेप्ट करे। हमारी कोशिश ये ईमानदार कोशिश होगी।
केवल सात तक रहेगा सीमित या बाकी?
मदरसे जो वक्फ बोर्ड के 103 मदरसे हैं उसमें पूरी तरह से इंप्लीमेंट करेंगे। ये हम एक क्योंकि एग्जाम्पल के तौर पे इन्हें वक्फ बोर्ड खुद चला के दिखाएगा, फिर बाद में जो कमेटियां होंगी वो अपने हिसाब से चलाएंगे। हम तो एक एग्जाम्पल सेट करना चाह रहे हैं। और मुझे उम्मीद है कि उत्तराखंड के सारे मदरसे फिर इसी तर्ज पे आगे चलेंगे, क्योंकि मेरे युवा मुख्यमंत्री ने कहा है, मेरे मंत्री ने कहा है कि शादाब शम्स को बोल्ड स्टेप लेते हुए घबराने की या डरने की आवश्यकता नहीं है। पूरी सरकार पूरी ताकत के साथ शादाब शम्स के साथ खड़ी है, वक्फ बोर्ड के साथ खड़ी है। और मैं ये कह सकता हूं, इतनी बढ़िया टीम वक्फ बोर्ड में हमें मिली है। आईएएस ऑफिसर वक्फ बोर्ड के सीईओ हैं, एक आईएफएस अधिकारी वक्फ बोर्ड की सदस्य हैं। बहुत अच्छे हमारी टीम तमाम सदस्यों की और आ, मेंबर्स की और अधिकारियों की बनी है। मुझे उम्मीद है कि आने वाले वक्त में जो हमने विजन रखा है उसे हम इम्प्लीमेंट करने में पूरी तरह से कामयाब होंगे।
कब से शुरू हो जाएंगे मॉडल मदरसे?
हमने कहा है कि आ, हमने चयनित कर लिया मदरसे, प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने, माननीय मंत्री जी ने और माननीय शिक्षा मंत्री जी से वार्ता रह गई है। हमें लगता है कि मॉडर्न मदरसे ग्रुप में उन्होंने हमें आश्वस्त किया है कि जो भी करना होगा, जो सहायता आपको चाहिए होगी, वो सरकार आपको पूरी ईमानदारी से आपके साथ है। हर मदद, संभव मदद देने के लिए सरकार ने मुझे आश्वस्त किया है।
ठीक है।